तो अपन अपना यार देखते हैं अब आगे जो अपना था पढ़ना अपने को प्लाज्मा में calcium, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो नॉर्मल लेवल होता है ना अपना, ठीक है, नॉर्मल कंसंट्रेशन होता है calcium का सीरम में, ठीक है, प्लाज्मा में, वो होता है nine to eleven M G per decilitre, ठीक है। अब इसकी मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ, ठीक है। अपने पास nine to eleven M G per decilitre, ठीक है। तो इसमें जो फाइव एम जी पर डेसीलीटर होगा ना, फाइव एम जी, ठीक है, वो क्या रहेगा अपना आयोनाइज फॉर्म में रहेगा, ठीक है। फंक्शनली मोस्टली एक्टिव रहता है, ठीक है, जो फाइव परसेंट रहता है, जो फाइव एम जी रहता है, ठीक है। इसका इतना मतलब कि अगर मैं बोलूँ कि आपके पास नौ से दस एम जी पर डेसीलीटर, मतलब कि इतना एम माइक्रोग्राम है आपके पास, ठीक है। उसमें जो पाँच माइक्रोग्राम रहेगा ना, वो आयोनाइज्ड फॉर्म में होता है और फंक्शनली मोस्ट एक्टिव होता है। लेकिन जिसमें से वन परसेंट रहता है, आप बोल सकते हैं आप वन ग्राम, वन माइक्रोग्राम रहता है, वो क्या करता है, एसोसिएट विद सिट्रेट, ठीक है, एंड फॉस्फेट, ठीक है, ये सिट्रेट एंड फॉस्फेट के साथ एसोसिएटेड फॉर्म में रहता है, ठीक है। और जो बचा है अपना चार से पाँच माइक्रोग्राम, ठीक है, उसका क्या होता है, वो यार क्या करता है, वो अपना बाइंड करता है प्रोटीन के साथ, ठीक है, मोस्टली एल्यूमिन के साथ करता है और कम करता है ग्लोबुलिन के साथ, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें यार नो डिफ्यूजन, मतलब कि यहाँ पे मतलब ये नॉन डिफ्यूजेबल होता है, जो यहाँ पे calcium रहता है ये नॉन डिफ्यूजेबल रहता है। क्यों? क्योंकि यार यहाँ पे calcium बाइंड होने की वजह से प्रोटीन से उसकी साइज, प्रोटीन की साइज़ वैसे ही ज़्यादा होती है, तो वो क्या करते हैं, वो पास नहीं कर पाते हैं, ठीक है, पास नहीं कर पाते हैं, और वो पास नहीं कर पाते हैं प्रोटीन, इस वजह से अपना calcium भी पास नहीं कर पाता है, ठीक है, ब्लड से टिश्यू में, ठीक है। और जो अपने यहाँ पे मैंने बताया तो आपको जो वन एम जी पर डेसीलीटर था वो एसोसिएट करते थे सिट्रेट एंड फॉस्फेट के साथ, तो यहाँ पे साइज इतनी बड़ी नहीं होती है तो इसे ईजिली डिफ्यूज़ कर जाते हैं ब्लड से टिश्यू के अंदर, ठीक है। यहाँ पे यार मैंने चार्ट बना रखा है, चार्ट जो लाया हूँ आपके लिए, ठीक है। यहाँ पे डिफरेंट फॉर्म ऑफ सर्कुलेशन दिया है जहाँ पे अपने सर्कुलेट होते हैं। जो फिफ्टी परसेंट सर्कुलेशन होता है ना, ठीक है, calcium वो आयनाइज फॉर्म में होता है, ठीक है। और जो उसके बाद आगे देखते हैं, ठीक है, calcium complex with the citrate phosphate bicarbonate जो टेन परसेंट होता है, मैंने आपको यहाँ ऊपर बताया था अभी, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, प्रोटीन बाउंडेड, ठीक है, वो फोर्टी परसेंट होता है जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। जो आयनाइजेबल फॉर्म था वो ये है अपना, ठीक है। और यहाँ पे जो वन परसेंट था ना वो ये है, और यहाँ पे जो ए वाला था ना प्रोटीन साथ वो ए है, ठीक है। तो आप इसको चार्ट से यहाँ पे और कर सकते हो मैनेज। अब बात करते हैं factors regulating plasma calcium level. कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो प्लाज्मा के calcium लेवल को ना रेगुलेट करने वाले हैं। तो इसमें आप अपने मेनली होते हैं हार्मोन्स, कौन कौन से होते हैं, कैल्सीट्रायोल, पैराथायरॉयड हार्मोन जिसे पी टी एच भी बोलते हैं, और कैल्सीटोनिन, ठीक है। Major factor that regulate plasma plasma calcium, ठीक है, इसी को बोलते हैं अपन क्या, होम्योस्टेसिस ऑफ calcium, मतलब रेगुलेट कर रहे हैं, अगर कम हो रहा है तो ज़्यादा कर रहे हैं, और अगर ज़्यादा हो रहा है calcium बॉडी में तो उसे कम कर रहे हैं, मतलब एक नॉर्मल लेवल तक मेंटेन करके रख रहे हैं। इसी कंडीशन को अपन बोलते हैं होमोस्टे हीमोस्टेसिस, ठीक है, होम्योस्टेसिस, ठीक है, मतलब कि समांतर रखना, ठीक है, बॉडी में। तो अब यार अपन आगे इसके फैक्टर्स देखते हैं। इसमें पहला फैक्टर पढ़ना है अपने को, वो पढ़ेंगे अपन यहाँ पे कैल्सीट्रायोल, ठीक है। कैल्सीट्रायोल का एक और सुंदर सा नाम होता है यार, केमिकल नेम, ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव डाई हाइड्रोक्सी, ठीक है, कॉलीकैल्सीफ्रोल, ठीक है। कॉली इसलिए आता है क्योंकि कोलेस्ट्रॉल से बनता है, ठीक है। मैंने आपको बताया है जो कैल्सीट्रायोल होता है एक्टिव फॉर्म होता है vitamin d का, और vitamin d का फॉर्मेशन अपना कोलेस्ट्रॉल से होता है, ठीक है। Active form of vitamin D होता है, ठीक है। Induce synthesis of calcium binding protein, ठीक है। ये अपना calcium बाइंडिंग प्रोटीन होता है ना, उसकी सिंथेसिस को इंड्यूस करता है, उसको करवाता है, ठीक है। इतना अपने को समझ आता है। और जो calcium बाइंडिंग प्रोटीन होता है ना, वो क्या करवाता है अपना इंक्रीज इंटेस्टाइनल absorption, किसका, calcium का और फॉस्फेट का, दोनों का करवाता है, ठीक है, calcium बाइंडिंग प्रोटीन। और जो अपना कैल्सीट्रायोल होता है ना यार, ठीक है, ये क्या होता है, increase calcium level in blood, calcium का लेवल बढ़ा देगा। कैसे, अगर इंटेस्टाइन है यार, उससे अगर वो calcium अपना इंटेस्टाइन के अंदर से ब्लड के अंदर डाल रहा है, ठीक है, तो क्या करेगा यहाँ पे कि अपना वो सी बी पी के थ्रू, ठीक है, calcium बाइंडिंग प्रोटीन के थ्रू प्लाज्मा में डाल रहा है, वो इंटेस्टाइन से उठा, क्या होगा, तो वो अपना ब्लड में जाएगा, ब्लड में आएगा तो यार इंक्रीज कर देगा calcium का लेवल, ठीक है। Stimulates calcium uptake by osteoblast of bone, जो बोन होगी ना उसका क्या करवा देगा, प्रमोट कैल्सिफिकेशन, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, मिनरलाइजेशन, या फिर अपन क्या बोल सकते हैं अपन, रीमॉडलिंग, ठीक है, ये अपना बोन का करवाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं यार, पैराथायरॉयड हार्मोन। पैरा मतलब क्या, आप ऐसे समझिए, पैरा मतलब पैरोट, ठीक है, पैरोट, पैरोट के पास क्या होते हैं, पर, ठीक है। तो क्या होता है, वो पर से क्या करता है, ऊपर उड़ता है, ठीक है, पैरोट उड़ता है हवा में, ठीक है। तो आपको इससे ये याद रखना है कि ऊपर उड़ रहा है मतलब बढ़ रहा है, तो जो पैराथायरॉयड हार्मोन रहता है ना, वो क्या कर देगा अपना, अपना वो ब्लड में क्या करेगा, ब्लड में अपना calcium का लेवल इंक्रीज करवा देगा, ठीक है। इतना अपने को समझ में क्या आता है, ठीक है, इतना आपको आ रहा है, मेरे को भी आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं और चीज़ें। Primary function of the P T H, ठीक है, इस एलिवेटेड सीरम calcium लेवल, ठीक है, ये अपने को समझ में आ गया। P T H has three independent tissue action, मतलब तीन, तीन जगहों पे क्या वो एक्शन शो करता है, बोन पे, किडनी पे एंड इंटेस्टाइन पे। बोन पे क्या करेगा, बोन का करा देगा यहाँ डीमिनरलाइजेशन, मतलब कि बोन से क्या करेगा, calcium निकालेगा और फेंक देगा कहाँ पे, ब्लड में, ठीक है।
सेकंड है अपना किडनी। किडनी क्या करेगा, रीअब्जॉर्प्शन ऑफ calcium इंक्रीज कर देगा और वो रीअब्जॉर्ब होकर calcium कहाँ जाएगा, अपना ब्लड स्ट्रीम में, ठीक है। इंटेस्टाइन से इंक्रीज कर देगा absorption, ठीक है। कैसे करता है ये यार, एक काम करता है, जो पीटीएच रहता है ना, पैराथायरॉयड हार्मोन, ये ना अपना कैल्सीटोनिन का जो फॉर्मेशन होता है उसको इंक्रीज कर देता है। इस वजह से फाइनली क्या होगा, इंटेस्टाइन में calcium बाइंडिंग प्रोटीन ज़्यादा बनेंगे कैल्सीटोनिन की वजह से, ठीक है, उसकी वजह से सॉरी क्या उसकी कैल्सीट्राइयो वो vitamin d की वजह से, ठीक है, कैल्सीट्रायोल की वजह से। तो क्या होगा वहाँ पे, तो वहाँ पे जो अपने रहेंगे calcium बाइंडिंग प्रोटीन वो ज़्यादा absorption करवा देंगे। तो इसी वजह से ना अपना पीटीएच क्या करता है, इनडायरेक्टली इंक्रीज कर देता है absorption of calcium का। तो यहाँ पे क्या होगा, ब्लड में इसका लेवल बढ़ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक डायग्राम लेके आया हूँ, वो डायग्राम आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखो यार, जो है अपना प्लाज्मा का calcium है नॉर्मल, ठीक है, nine to eleven M G per decilitre, ठीक है। और ये अपना क्या इंटेस्टाइनल calcium, ये आ रहा है अपना नॉर्मल ब्लड के calcium में, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये देखिए यार, जो कैल्सीट्रायोल है ये कहाँ से आ रहा है, vitamin d से आ रहा है, मतलब vitamin d से बनता है कैल्सीट्रायोल, और इसके जो पॉजिटिव इफेक्ट डालता है वो डालता है अपना पैराथायरॉयड हार्मोन, ठीक है। तो मतलब पैराथायरॉयड हार्मोन और कैल्सीटोनिन क्या कर रहे हैं, इंक्रीज करवा रहे हैं अपने इंटेस्टाइनल से calcium के absorption, ठीक है। अब देखो यार, जो रीनल ट्यूबुलर था ना अपना, ठीक है, रीनल ट्यूबुलर calcium जो रीनल के अंदर किडनी के अंदर था, वो क्या करेगा, अगर ब्लड में ले जाना है, रीअब्जॉर्प्शन बढ़ाना है, तो वहाँ पे कौन सा एंजाइम लग, हार्मोन लग रहा है, पैराथायरॉयड हार्मोन, ठीक है। अब बोन calcium की बात करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो कैल्सीट्रायोल होता है ना अपना, ठीक है, कैल्सीट्रायोल अपने कहाँ इंटेस्टाइन पे भी वर्क करता है और बोन पे करता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे अपन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा अपना, यहाँ पे जो कैल्सीटोनिन होगा ना, ठीक है ना, कैल्सीटोनिन, तो कैल्सीटोनिन क्या करवाएगा अपना, वो अपने प्लाज्मा से लेके आएगा calcium को और कह देगा ले बोन तू रख ले इसको, मतलब कि अपने ब्लड में calcium का लेवल कम कराएगा कौन, कैल्सीटोनिन, ठीक है। बट जो पैराथायरॉयड हार्मोन रहता है वो क्या करवाने वाला है, वो बोन में ना, बोन से अपना उठाएगा calcium और फेंक देगा कहाँ, ब्लड के प्लाज्मा में, ठीक है, वहाँ पे पहुँचा देगा। और जो अपना कैल्सीट्रायोल रहता है वो भी सेम काम करता है कैल्सीटोनिन के थ्रू, ठीक है, मतलब कि फॉर्मेशन ऑफ बोन करवाता है, ठीक है। ये तो हो गई चार्ट की बात, तो चार्ट को आप एक बार अच्छे से याद कर लेना, ठीक है, फ्लो चार्ट को। अब बात कर पाते हैं कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन का मैंने पहले ही आपको बता दिया यार अभी, ठीक है, कैल्सीटोनिन का मैंने पहले ही आपको बता दिया है। जो अपना कैल्सीटोनिन होता है ये क्या करवाता है, ये अपना बोन पे इफेक्ट डालता है, बोन का क्या करवाता है, फॉर्मेशन, मतलब कि जो अगर कोई सा भी ऐसे मान के चलो आप, आपकी बॉडी है, आपकी बॉडी के अंदर जो ब्लड है, ब्लड के अंदर क्या होते हैं अपने सीरम होता है, प्लाज्मा होता है, उस प्लाज्मा के अंदर अपना calcium पड़ा है, ठीक है। तो कैल्सीटोनिन भाई क्या काम करता है, वो बोलेगा नहीं भाई मुझे ब्लड में calcium नहीं चाहिए, तो वो क्या करेगा, उस calcium को वहाँ से उठाएगा और बोन के पास फेंक देगा। तो बोन क्या करेगा, ला भाई मुझे दे दे, मैं अपना फॉर्मेशन कर लूँगी। तो इस प्रकार से बोन अपना फॉर्मेशन कर लेती है, वहाँ पे मिनरलाइज हो जाती है और अपने प्लाज्मा में ना calcium का लेवल डिक्रीज हो जाता है, ठीक है।
अब देखते हैं आगे, calcitonin action on the calcium metabolism is antagonistic to that of PTH. मैंने आपको बताया यहाँ पे, ये देखो आप, ये क्या है पीटीएच पैराथायराइड हार्मोन, यह करवा रहा है बोन का डीमिनरलाइजेशन, बट जो कैल्सिटोनिन है ना वो क्या करवा रहा है अपना मिनरलाइजेशन ऑफ बोन, ठीक है। इतना अपने को समझ में आ जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं और अपन आगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसका एक्शन, एक तो इसका बोन पे एक्शन हो रहा है यार, बोन पे क्या करवाएगा मिनरलाइजेशन, मतलब ओस्टियोब्लास्टिंग एक्टिविटी। किडनी पे क्या करवा रहे हैं, ये इंक्रीज कर दे रहा है excretion of calcium into urine, मतलब कि यूरिन में ना calcium पास करवा देगा। इस वजह से क्या होगा, अपने प्लाज्मा में ना यूरिन की ना वो calcium की ना डिफिशियंसी हो जाएगी। इतना अपने को समझ में आता है। और अब बात करते हैं अपन आगे, ठीक है। डिक्रीज ब्लड calcium लेवल करता है फाइनली, ठीक है। आपको अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताता हूँ important of calcium phosphate ratio, ठीक है। तो इसमें क्या होता है यार, ठीक है, जो कैल्सिफिकेशन ऑफ बोन होता है ना, उसके लिए calcium फॉस्फेट रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। अब क्या होता है, जो calcium और फॉस्फेट का प्रोडक्ट होता है, ठीक है, उसके अपन वैल्यू लेते हैं एम जी पर डेसीलीटर में लेंगे, फाइव, टेन, फिफ्टी, ट्वेंटी, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो चाइल्ड्स होते हैं ना, उनमें calcium और फॉस्फेट का प्रोडक्ट कितना होता है, फिफ्टी एम जी पर डेसीलीटर, और एडल्ट्स में होता है फोर्टी एम जी पर डेसीलीटर, ठीक है। बट आप एक चीज़ नोट करिए, जो रैकेट होता है ना, जो Rickets होता है, उसमें क्या होता है कि जो थर्टी एम जी पर डेसीलीटर है ना, उससे भी कम हो जाता है calcium फॉस्फेट का प्रोडक्ट, ठीक है। याद करके रखना इस पॉइंट को, क्योंकि एमसीक्यू में आ सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं अपन Excretion of calcium, ठीक है। तो calcium excrete partially through kidney and mostly through intestine. Calcium mostly अपना इंटेस्टाइन से पास होके जाएगा, ठीक है, और किडनी से काफ़ी कम निकलता है, ठीक है। जो रीनल थ्रेशोल्ड रहता है ना calcium का, वो होता है टेन एम जी पर डेसीलीटर। देखो रीनल थ्रेशोल्ड मतलब समझाता हूँ आपको। रीनल थ्रेशोल्ड क्या मतलब जो किडनी है वो कितना होल्ड कर सकती है, इसका मतलब ये ऐसे मान चलो आपके ब्लड के जो प्लाज्मा है उसमें आपका कंसंट्रेशन calcium का टेन एम जी पर डेसीलीटर, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे अगर मान के चलो कि आपका फिल्टर हो रहा है, जो आप कंसंट्रेशन इसका आ रहा है, ठीक है, फिल्टर होने के बाद अगर वो टेन एम जी डेसीलीटर है तो क्या होगा, इतना तो एब्जॉर्ब कर सकती है अपनी kidney ten M G per decilitre. अगर वहीं पे ट्वेल्व एम जी पर डेसीलीटर आ रहा होगा कंसंट्रेशन, तो क्या करेगी वो टेन एम जी डेसीलीटर तो रीएब्जॉर्ब करके ब्लड में पहुंचा देगी, बट जो टू एम जी पर डेसीलीटर था ना वो एक्सक्रीट कर दिया। तो मतलब जो अपना रीनल है, किडनी है, उसकी रीएब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी कितनी की है, टेन एम जी पर डेसीलीटर, ठीक है, उसने वो कर लिया, इसी को बोलते हैं अपन रीनल थ्रेशोल्ड, ठीक है। Excretion of calcium into the faeces is a continuous process, मतलब कि फेसेस से जाते रहते हैं जाते रहते हैं, कंटिन्यूस प्रोसेस होती है। इसकी वजह से क्या हो जाता है, डिफिशियंसी ऑफ vitamin d होने लगती है, ठीक है। इतना अपने को समझ में आता है, ठीक है।
आगे चलते हैं, अब मैं बताऊंगा आपको डिसीज़, ठीक है। तो यार जो इसमें डिसीज़ बताने वाला हूँ उसमें सबसे पहले बताऊंगा आपको कौन सी, Hypercalcaemia. हाइपर मतलब ज़्यादा, कैल मतलब calcium, ठीक है, ईमिया मतलब ब्लड में, मतलब ब्लड में calcium का लेवल इंक्रीज हो जाना, ठीक है। Elevate serum calcium level beyond the normal, normal होता है nine to eleven M G per decilitre, is called hypercalcaemia, ठीक है। एसोसिएट विद द हाइपरथायरॉयडिज्म, अगर आपको हाइपरथायरॉयडिज्म हो रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, आपको हाइपर कैल्शियमिया होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आगे बात करते हैं अपन सेकंड है हाइपोकैल्सीमिया, मतलब कि आपकी ब्लड में, ठीक है, calcium का लेवल कम होना। ये बहुत ही serious and life threatening condition होती है यार। इसमें क्या होता है, अगर अपने जो सीरम का लेवल, सीरम में calcium का लेवल है वो सेवन एम जी पर डेसीलीटर से कम हो जाता है, ठीक है। These causes tetany, tetany आप जानते हो, टेटनी में क्या होते हैं, अपने जो मस्कुलर कंट्रैक्शन होते हैं ना वो अपने बिल्कुल स्टिफ हो जाते हैं, ठीक है। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, न्यूरोमस्कुलर इरिटेशन एंड कन्वल्जन्स आने लगते हैं टेटनी में, ठीक है। Hypocalcaemia mostly due to the hypothyroidism, ठीक है। हाइपर कैल्शियमिया किस वजह से हो रही थी, हाइपरथायरॉयडिज्म, और हाइपोकैल्शियम हो रही है अपनी हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से, ठीक है भाई। इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या कर सकते हैं अपन, अगर अपन ओरली calcium दे रहे हैं vitamin d के साथ, ठीक है, तो काम चल पड़ेगा। और यहाँ पे इंटरवीनसली देना है अपने को, सिरंज वगैरह लगानी है अपने को, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होगा अपना calcium ग्लूकोनेट, ठीक है, calcium ग्लूकोनेट को अपन इंट्रावीनसली प्रोवाइड करवाएंगे, ये इसका ट्रीटमेंट है। अब बात करता हूँ मैं Rickets की, ठीक है। Rickets क्या है, डिसऑर्डर ऑफ डिफेक्ट ऑफ क्या इसका है, कैल्सिफिकेशन ऑफ बोन, जो बोन का कैल्सिफिकेशन होता है उसका डिफेक्टिव है, ठीक, मतलब उसका डिसऑर्डर है, ठीक है, कैल्सिफिकेशन ऑफ बोन का। It is may be due to the low level of vitamin D, माना जाता है कि vitamin d का लो लेवल होने की वजह से क्या होता है, Rickets होती है। Low concentration of calcium and phosphate होता है, ठीक है, और increase the activity of alkaline phosphatase, ठीक है। एक यार इसकी कैरेक्टर फीचर होती है अपनी Rickets की कि इसमें ना जो एल्कलाइन फॉस्फेटेज एंजाइम इसकी एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। इसका डायग्राम भी बताऊंगा आपको अभी, देखो यहाँ पे आप इसके देखिए, मतलब इसमें क्या होता है यार Rickets में ना, Rickets में फ्रैक्चर होने के चांसेस, मतलब फ्रैक्चर होने के चांसेस नहीं, मतलब डीमिनरलाइज होने की वजह से है ना जो इनकी लेग वगैरह होती है ना वो ना स्टेबल नहीं हो पाती, तो इनमें क्या थोड़े थोड़े क्या शेप टाइप के बनने लगते हैं, मतलब टेढ़ा टाढ़ी होने लगती हैं, ठीक है, यही होता है। जो रीनल Rickets होती है इसमें क्या होता है, renal rickets is associated with the damage renal tissue, और आपका रेनल रीनल टिश्यू डैमेज है तो उसकी वजह से क्या होगा, जो सिंथेसिस ऑफ अपना क्या हो रहा था कैल्सीट्रायोल, कैल्सीट्रायोल मतलब vitamin d, इसका फॉर्मेशन कहाँ होता है अपना, वहीं पे होता है लास्ट में किडनी में, और वहाँ सेल ख़राब हो गए तो क्या होगा वहाँ पे, वहाँ पे इसका फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा, इस वजह से क्या हो जाएगा अपने को Rickets की कंडीशन डेवलप्ड होगी, उसी को अपन बोलते हैं क्या, रीनल Rickets. बट एक और Rickets होती है यार, उसको अपन बोलते हैं vitamin d रेसिस्टेंस रैकेट, मतलब कि यार जो vitamin d के रिसेप्टर्स होंगे ना उन्हीं पे वो वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। मतलब कि आप ऐसा समझिए कि आपको vitamin d ज़रूरी होता है, लेकिन आपकी बॉडी vitamin d ले ही नहीं रही है, रेसिस्ट कर रही है vitamin d को, तो आपको Rickets तो डेवलप्ड होगी, बस किस वजह से होगी, vitamin d रेसिस्टेंस रैकेट, ठीक है। ट्रीटमेंट के लिए क्या करेंगे अपन यहाँ पे, ट्रीटमेंट के लिए अपन यहाँ पे देंगे क्या, कैल्सीट्रायोल। कैल्सीट्रायोल क्या करवाएगा भाई अपना, कैल्सीट्रायोल अपना calcium का भी absorption रीअब्जॉर्प्शन करवा देगा, ठीक है, और vitamin d का vitamin d भी अपने को मिल जाएगा, ठीक है, जिसकी डिफिशियंसी की वजह से अपने को रैकेट हो रही थी, ठीक है। अब आगे देखते हैं अपन, जो लास्ट यार वो अपनी ऑस्टियोपोरोसिस है, ठीक है। ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता है, characterised by the demineralisation of bone, ठीक है, लूज हो जाता है इसमें बोन का मास। अकरेंस देखते हैं इसका, एल्डर पीपल्स में होती हैं जिनकी एज सिक्सटी से ज़्यादा है, ठीक है। दो बोथ सेक्स में मतलब मेल और फीमेल दोनों में हो सकती है, बट फीमेल होती है ना यार, उनमें इनके चांसेस ज़्यादा होते हैं। बट कब फीमेल में, पोस्ट मीनोपोजल, ठीक है, मतलब जो मीनोपोज होती है ना, जब उनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है वो स्टॉप हो जाती है at the age of forty five, तो उसके बाद क्या होता है, womens is more susceptible than men, ठीक है, ऑस्टियोपोरोसिस के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है, फ्रिक्वेंटली बोन फ्रैक्चर्स, क्योंकि बोन यहाँ पे डीमिनरलाइज हो रही है तो मतलब बोन की स्ट्रेंथ कम हो रही है, तो फ्रैक्चर के लिए ससेप्टेबल हो जाती है। अब इसकी एटियोलॉजी की बात करते हैं, तो एटियोलॉजी में आप ये चीज़ देखिए यहाँ पे कि decrease the formation of calcitriol from vitamin D, ठीक है, विथ एज, ठीक है, मतलब एज के साथ क्या होता है, डिक्रीज होने लगता है फॉर्मेशन कैल्सीट्रायोल का, ठीक है, vitamin d से। क्या होता है मोस्टली जो जो अपनी होती है ना पोस्ट मीनोपोजल, ठीक है, कंडीशन ऑफ वुमेन, उनमें ये ज़्यादा ससेप्टेबल होता है, ठीक है, मैन के थ्रू। इसमें और जो सेकेंड एटियोलॉजी क्या है, deficiency of sex hormone in womens, ठीक है, वुमेन्स में क्या सेक्स हार्मोन्स की कमी आने लगती है, इस वजह से क्या होता है वहाँ पे अपने को ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यार ये दोनों फंक्शन आप मतलब कि जो रीज़न है यार ये दोनों आप याद करके रखना, ठीक है, ये आपसे पूछे जा सकते हैं University में दोनों के दोनों, ठीक है, किस वजह से होते हैं, क्या कॉज होता है इसका। अब बात करते हैं अपन आगे, तो इसका ट्रीटमेंट के लिए क्या होता है, ईस्ट्रोजन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, along with the calcium supplement, ठीक है, in combination with vitamin D, ठीक है, टू पोस्ट मीनोपोजल वुमेन। जो पोस्ट मीनोपोजल वुमेन होती है उसमें उसको ईस्ट्रोजन देता है, क्यों? क्योंकि यार जो पोस्ट मीनोपोजल वुमेन होती है ना, आपको पता है जो ईस्ट्रोजन के लेवल बढ़ते हैं वो कब बढ़ते हैं, जब अगर कोई मेंस्ट्रुअल साइकिल चल रही हो तब इनके लेवल्स इंक्रीज होते हैं, डाउन होते हैं। बट अगर आपके पास मेंस्ट्रुअल साइकिल ही नहीं बची यार, तो वहाँ पे ईस्ट्रोजन का तो काम बचेगा ही नहीं, तो इस वजह से क्या होगा वहाँ पे अपने को ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं लेडीज़ में, ठीक है। तो इसके साथ अपन क्या देंगे, ईस्ट्रोजन के साथ, ईस्ट्रोजन के साथ देंगे अपन calcium सप्लीमेंट, ठीक है, कंबाइन करके किसके साथ, vitamin d के साथ, ठीक है। और क्या हो सकता है, अपन हाई डाइटरी इंटेक करवाएं calcium का, ठीक है, कम से कम कितना, 8.5 ग्राम पर डे अपने को इतना देना पड़ेगा।
तो यार ये अपनी पूरा का पूरा metabolism of calcium था, ठीक है। वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है यार, तो आप थोड़ा इसको पेशेंस के साथ देखना, ऐसा नहीं कि एक बार देखने बैठ गए तो पूरी देख ली, आराम आराम से देखो, ठीक है, पंद्रह पंद्रह मिनट के गैप में देख लेना, ठीक है। और उसके बाद अच्छे से पढ़ाई करो यार, मेरे नोट्स वगैरह आप इंस्टा वहाँ टेलीग्राम से ले सकते हो, ठीक है। और बाकी अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत करो यार। Thank you for watching and keep learning.